दोस्तों, ये जो रेलवे लाइन आप देख रहे हैं, इंदौर से लेकर के जो ये रेलवे लाइन आप अभी देख पा रहे होंगे, ये ये वाली लाइन की मैं बात कर रहा हूँ। इंदौर से मनमाड वाली जो ये रेलवे लाइन है, इसी के ऊपर आज हम लोग बात करेंगे और जानेंगे सब कुछ कि इस रेलवे लाइन को बनने में कितना टाइम लगेगा और indore manmad railway line के बन जाने से कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि ये जो indore manmad railway line है, ये बहुत पुरानी मांग है कि इस रेलवे लाइन को बनाया जाए। और अगर हम लोग बात करें तो ये दो राज्यों में बटा हुआ रेलवे लाइन है, जिसमें से ज़्यादातर भाग जो है वो मध्य प्रदेश में है और जो कम भाग है वो महाराष्ट्र में है। और इसके आगे हम लोग बात करेंगे कि इसको बजट में कितने रुपए एलोकेट किए गए हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि indore manmad railway line बन जाने से कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पे इस रेलवे लाइन को यदि देखें, जो ये एक रेलवे लाइन इटावा से आ रही है, ये जो रेलवे लाइन है, ये वाली जो रेलवे लाइन है, यहाँ पर से यदि हम लोग चलना शुरू करें तो इटावा से आप ये देख लीजिए कि फिर ग्वालियर होते हुए, गुना होते हुए, फिर जब हम लोग यहाँ पहुँचते हैं, आ, मक्सी एक यहाँ पे जंक्शन है, मक्सी के रास्ते फिर जब हम लोग सीधे यहाँ पर से इंदौर होते हुए जब हम लोग डायरेक्ट पहुँच सकते हैं मनमाड, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इस रेलवे लाइन के बन जाने से। इसलिए क्योंकि जो जब ये रेलवे लाइन बन जाएगी तो मुंबई या फिर पुणे जाने के लिए एक अल्टरनेट रास्ता मिल जाएगा, जिसके कारण क्या होगा कि जो मेन जो कि दबाव रहता है कानपुर, भोपाल, इटारसी के रास्ते मुंबई जाने वाली रेलवे लाइन और फिर सतना से लेकर के जो इटारसी वाली रेलवे लाइन है, इन दोनों रेलवे लाइनों पे पश्चिम की दिशा में जाने के लिए चाहे आप गुजरात जाइए या फिर आप जो है महाराष्ट्र के मुंबई पुणे जाइए, तो इस दोनों रेलवे लाइन से बहुत ज़्यादा राहत मिल जाएगी। और इसके चलने से ना सिर्फ ये होगा कि दूसरे रेलवे लाइनों पे दबाव कम पड़ेगा, बल्कि ये भी होगा कि इंदौर एक प्रॉपर जंक्शन बन जाएगा सभी रेलवे लाइनों के मार्ग का। तो ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी अगर ऐसा हो जाता है तो। आइए अब हम लोग बात करते हैं इसके आगे कि इसे कितने रुपए लोकेट किए गए हैं।
दोस्तों तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि मैं आप लोगों को जो भी खबर दिखाता हूँ वो बिल्कुल latest रहती है, क्योंकि अब indore manmad railway line पे तो बहुत सारी वीडियोस आपको दिख जाएंगी, लेकिन जो उसमें latest डेवलपमेंट हुई है, जो latest अपडेट है, वो केवल मैं ही दिखाता हूँ। तो ये आप देख पा रहे होंगे कि ये खबर जो है वो तीन फरवरी की है, जिसमें, अ, Indore city gets rupees one four five three crore railway budget for projects free press. तो ये तीन फरवरी की है और अगर आप आज बात करें तो आज हो रहा है नौ फरवरी, तो करीब एक सप्ताह पहले की ये, अ, जो है खबर है। अब इसमें आप लोग ये देख लीजिए कि यहाँ पे टोटल अपडेट क्या है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो इंग्लिश में लिखा है वो मैं पूरा आपको पढ़ के बता देता हूँ। In the rail budget token amount of rupees one thousand each has been made for Indore Manmad and Indore Jabalpur new rail line projects. Experts said that token amount had been allocated as the projects were still under development stage in partnership with concerned state governments. Thus, the allocation would be made in consultation with these state governments. तो दोस्तों इसका मतलब एक तरीके से ये निकल के आ रहा है कि जो इस रेल लाइन पर indore manmad का जो रेलवे लाइन है, इसे केवल एक हज़ार रुपये एलोकेट किए गए हैं। तो इस <laughs> तो ये तो बस मतलब एक फॉर्मेलिटी निभाई गई है। तो हालांकि ये बहुत पुरानी, अ, मांग है और बहुत पुरानी रेलवे प्रोजेक्ट है, इसे बहुत जल्द से जल्द बनाना चाहिए। और सरकार की इसके ऊपर उदासीनता देख करके बिल्कुल ही इंदौर वासियों को दुख होता होगा, लेकिन जल्द ही ये रेल, रेल लाइन भी बनकर तैयार हो जाएगी। आ, आप लोग इस वीडियो को माध्यम से जान चुके होंगे, सब कुछ जानकारी मैंने बता दी है। और जब इसके ऊपर और भी कोई latest अपडेट आएगी तो मैं वो भी आप लोगों को बताऊंगा। तो ये वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।